नमस्ते, हम ही अभिषेक और हमारे समय उपस्थिति बा मऊ जनपद में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय सचिव राजीव राय के आवास पर। यहाँ पर पीछे लगातार करीब 14 घंटा से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का छापेमारी चलत बा ही अंदर गेट के अंदर और गेट के सामने समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता बाड़े लगातार जिंदाबाद कर रहे हैं राजीव राय और योगी सरकार मुर्दाबाद कर रहे हैं। आप यहाँ सामने देखेंगे तो बाकायदा समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं और पीछे यहाँ पर पुलिस बल की तैनाती है। ठंड काफ़ी अधिक है तो आप यहाँ पर देखेंगे तो अलाव की व्यवस्था की गई है। अब रात के 10 बजने वाले हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, लगातार यहाँ पर खड़े हैं और अपने नेता के समर्थन में अपना सहयोग दे रहे हैं, क्योंकि इसी कैंपस के अंदर समाजवादी पार्टी के नेता जो राजीव राय हैं उनके आवास के अंदर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के जो अधिकारी हैं लगातार छापेमारी कर रहे हैं और सबकी चर्चा यह हो रही है कि करीब 14 घंटे से इस कैंपस के अंदर क्या चल रहा है, क्योंकि आज यह छापेमारी सुबह छः बजे से शुरू हुई थी। लखनऊ, मैनपुरी, आगरा तमाम जगहों पे वहाँ पर टैक्स जो डिपार्टमेंट की छापेमारी है ख़त्म हो गई है, लेकिन मऊ में जो छापेमारी सुबह छः बजे से शुरू हुआ था रात के 10 बजे भी अभी लगातार जारी है। ठंड काफ़ी अधिक है, यहाँ पर अलाव की व्यवस्था की गई है और लोग ठंड से ठिठुर रहे हैं, उसके बावजूद भी यहाँ पर मौजूद हैं। कब तक खड़ा रहेंगे आप लोग?
हम लोग जब तक यहाँ से सब प्रशासन चली नहीं जाएगी तब तक हम लोग खड़ा रहेंगे। हम क्या हम क्या बोलवा ना बतावत हैं।
क्या स्थिति है?
स्थिति आप देख ही रहे हैं, सुबह से पंद्रह घंटा से ऊपर हो गया।
हाँ। हम्म।
अब तक इनकम टैक्स के अधिकारी यहाँ छापा मारे हैं, प्रशासन खड़ी है और समाजवादी पार्टी के भी नेता खड़े हैं।
हम्म। हम्म।
अब लगता है कि सरकार से ईंट से ईंट बजाया जाएगा।
मतलब कि एकदम डटे हैं आप लोग सरकार के साथ, खिलाफ हैं कि साथ हैं सरकार के आप लोग?
सरकार के हम लोग खिलाफ हैं,
क्या हैं?
ये देख ही रहे हैं, इसीलिए खिलाफ हैं।
हम्म।
विकास होना चाहिए, विनाश होने जा रहा है, तो हम लोग विकास के लिए अखिलेश को
हम्म। हम्म।
होने जा रहा है कि हो गया।
2022 में लाने जा रहे हैं, तो हम लोग सरकार से ईंट ईंट से ईंट बजाने के लिए तैयार हैं।
युवाओं के भविष्य के साथ किसान किसान किसान।
देखा है जौन समाजवादी पार्टी के नेता हम लोग कहत हों कि सरकार से खिलाफ जौन ईंट पर ईंट बजी और आगामी चुनाव में समाजवादी पार्टी के सरकार बनी, लेकिन नेताजी का कहल चाहत हो लगातार तो तोहरे नेता पर छापेमारी होत बा।
अरे योगी आ मोदी ये दोनों को दोनों पागल हो गल हवन।
हम्म। हाँ।
इन्हन के पता हो गल बा कि 2022 में प्रदेश में समाजवादी के सरकार बने जाती है, वही से दोनों को दोनों पगला गल बाड़न सन।
हाँ। हाँ। हाँ।
ना कहल जाला विनाश काले विपरीत बुद्धि, उहे कंडीशन उत्तर प्रदेश के योगी के बा आ आ, प्रधानमंत्री मोदी के बा, ठीक ना?
हाँ।
हाँ।
भाई इतना ठंडा बढ़त जात बा, लगातार राजनीतिक गर्मी होत बा, त ई का समझत हवा गुरु?
ये ठंडा से हमने कोनो फर्क नहीं के पड़े के। हमन का अपनी राष्ट्रीय सचिव खातिर, प्रवक्ता खातिर जी जान से यहाँ लगल हैं जा, उनकी पर कौनो तरह का आँच ना हो दिल जाए। ई चोर ई निरंगड़ा केतनो कोशिश कर से कौनो तरह का दागेदार अपन नेता का हमन का ना होके दिल जाई। ई हमन का हर तरह से ह- पूरा समर्थक तैयार बाड़ा।
अच्छा, ई पूरी कार्रवाई के का देखत ही करीब सुबह छः बजे से क- चलत बा, रात का दस बजे वाला बा, का अंदर होत बा कुछ पता चलत बा?
आ अंदर उहे होत बा जौन वो बीरबल का खिचड़ी पाकत बा, जौन कहल जाला कि बीरबल का खिचड़ी उहे पाकत बा, सीबीआई पकावत बा, मिलत कुछ बा ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
आ ए नाते जौन चिलम वाला सरकार बा, चिलम वाला बाबा बाड़ा, आ उ सोचत हवा कि ठंडा में ठंडी हो जाई, आ उ औरी पार्टी के लग कर कर के गरम कर दियल। अब हमन का हो गइल जा गरम, हैं। अब आग उग बा बार के आ सीबीआई के लोगन के ई तपावल जाई, हम्म, कि हाई तापल हो। आ अब जोगी बाबा के कह द कि उ लोग जोगी बाबा चल जाए अ, मंदिर मठ पर घंटा बजावे।
आ रहे हैं आ रहे हैं। आ रहे हैं आ रहे हैं भैया।
आ मोदी जी जौन कहले रहल कि झोला उठा के चल देंगे, जौन कहत रहल कि हम फकीर हैं, आठ हजार करोड़ आठ हजार करोड़ की प्लेन में चलत हम, उ अब चल जाइए अडानी अंबानी के लगे विदेश भाग जाइए।
का लगत बा ठंड तो बढ़त जात बा, कबले जो उपस्थिति रही?
जी जी। गुरु जी खूब शांति से जौन उनका कार्यक्रम है वो करें, जौन हमहन का कार्यक्रम है हमहन कल जाए, ठीक ना जी। और कहीं अवरोध ना आ, पूरी पार्टी जो है ना उनके सहयोग करत है। आपको छापा मारना था आप छापा मारिए, जांच करिए। आ, हमारे जो सैनिक आए हैं उनके लिए खाना पीना की व्यवस्था अगर करनी है तो कमेटी के समाजवादी पार्टी के लोग वो सारी व्यवस्था करेंगे।
डटे रहे जब।
हाँ तो देखिए यहाँ पर अब यहाँ के जो लोग इकट्ठा हुए हैं उनको खाना पीने की व्यवस्था की जा रही है और यहाँ पर बाकायदा जो समाजवादी पार्टी के नेता हैं वो डटे हुए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ठंड काफ़ी बढ़ गई है, आज लोग से ठंड से ठिठुर रहे हैं, लेकिन जो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हैं उनका हौसला लगातार बढ़ता जा रहा है और अपने नेता राजीव राय के समर्थन में यहाँ पर मौजूद हैं। आप देखेंगे तो बाहर कई जगहों पे अलाव की व्यवस्था की गई है और लोग अलाव ताप रहे हैं और अपने रा- नेता के समर्थन में जिंदाबाद के नारे भी लगा रहे हैं। यहाँ पर क्या नेताजी चल रहा है?
चल क्या रहा है सुबह छः बजे से और समय लगभग दस बज गया।
हम्म।
अब पता नहीं कौन सी जांच हो रही है एक कमरे में, हालांकि यहाँ कुछ है भी नहीं आदरणीय राजीव राय जी का, लेकिन पता नहीं कौन सी जांच चल रही है।
हम्म। अच्छा।
तो हम लोग न डरने वाले हैं न भगने वाले हैं।
हम्म।
पूरी रात जांच चलेगी तो हम लोग यहाँ रहेंगे, कई दिन जांच चलेगी तो हम लोग रहेंगे, हम लोग भागने वाले लोग नहीं हैं।
का हो ठंडा उंडा ना लगा था का तो नेताजी का
ना भैया।
हम लोग समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हैं।
कहाँ पर थमा तो कहाँ थमा हाँ?
समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हैं।
हाँ। हम्म।
हम लोग के कतरे कतरे में समाजवादी पार्टी का नामो निशान है।
ठंडा लग जाए तो समाजवादी पार्टी कैसे बचेगा?
हम लोग के गुरु माननीय राजू राय जी हैं और गरीबों असहाय का मसीहा हैं।
हम्म। ए भैया इनको पहले आगे तो पाइए ठंडा ही रहा। क्या स्थिति है?
स्थिति आप लोगों के सामने से, आप लोगों के साथ से ही हम लोग सुबह सात बजे, साढ़े सात बजे से यहाँ हमको लग रहा है जब हम लोग आए हैं तब से आप लोग भी आप लोग भी स्थिति देख रहे हैं।
कुछ पता चल रहा है अंदर क्या पक रहा है, क्या छापेमारी चल
कुछ पता नहीं चल रहा है, जब कुछ रहेगा तब ना कुछ मिलेगा।
हम्म।
केवल सरकार द्वेष की राजनीति कर रही है और कुछ नहीं है। द्वेष की दृष्टि से एक ऐसे नेता को जो लगातार गरीबों की, ज़रूरतमंदों की मदद करता है, ऐसे नेता की बेदाग छवि को दागदार करने का एक प्रयास किया जा रहा है। लेकिन मैं यही कहना चाहूँगा, जाको राके साइया मार सके ना कोई। तो जब ऊपर वाला साथ है एक हमारे नेता के, तो ये यहाँ नीचे वाले कुछ बना बिगाड़ नहीं सकते हैं। तो जांच जब तक चलनी है जांच करें। हम समाजवादी कार्यकर्ता, समाजवादी सिपाही अंत तक डटे रहेंगे जब तक जांच पूरी न हो जाए। हम लोग भागने वाले नहीं हैं।
तो ये देखिए, चर्चा इसलिए हो रहा है कि जो है छापेमारी की गई है राजीव राय पर, ये माना जा रहा है कि यह अखिलेश यादव के काफ़ी करीबी नेताओं में से एक हैं और जो इनकी राजनीतिक गतिविधियां हैं वर्तमान समय में काफ़ी बढ़ गई हैं, जिसके चलते ये छापेमारी की गई है। क्या लग रहा है नेताजी, क्या सब चल रहा है?
अनावश्यक परेशान किया जा रहा है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के लोग माननीय राजीव राय जी से घबरा गए हैं, क्योंकि उनकी हर कमियों को उजागर करते रहते हैं।
हम्म।
ये हमेशा सरकार की जो भी गलतियां होती हैं उसको उजागर करते हैं, इसलिए भारतीय जनता पार्टी इनसे घबरा गई है और इनको दबाने के लिए कि अपने मुंह न खोलें, कुछ सरकार के खिलाफ न बोलें, ये हमेशा ये लोग हताशा में कर रहे हैं। और भाजपा की सरकार जा रही है, इस डर से योगी जी, मोदी जी अपना व्यवस्था बनाए हुए हैं कि कैस किस तरीके से इनको दबाया जाए।
तो इस छापेमारी के बाद कुछ समाजवादी पार्टी हतोत्साहित होगी या
और पार्टी हमारी आगे बढ़ेगी।
हम्म।
जब हमारे नेता गलत नहीं हैं तो इनका कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। कोई इनका काम गलत नहीं है तो इनका कुछ बिगड़ेगा नहीं है। जब इनका बिगड़ेगा नहीं तो परेशान कर रहे हैं तो जनता भी समझती है कि समाजवादी पार्टी की आवाज़ को दबाने के लिए ऐसा किया जा रहा है और निश्चित ही और सरकार के खिलाफ जनता आएगी और सपा सरकार को मजबूती से 2022 में बनाएगी।
तो जाहिर सी बात है, ये जो पूरी कार्रवाई चल रही है इस पर लोगों की भी चर्चा यह चल रही है कि कहीं ना कहीं ये जो पूरी कार्रवाई की जा रही है इसमें सत्ताधारी पार्टी का हस्तक्षेप हो सकता है। लेकिन जो कुछ हो, इस कार्रवाई के बाद यह भी चर्चा चल रही है कि राजीव राय की जो लोकप्रियता है वो बढ़ सकती है। लेकिन अभी कार्रवाई कब तक चलेगी, क्या निकलेगा अंदर से, अंदर से कुछ खजाना निकलेगा, क्या तमाम चीज़ें निकलेंगी या जो कुछ होगा उसका अपडेट हम आपको बताएंगे। आप मेरे साथ यानी AbhishekSingh के साथ बने रहिए।